Hello dosto, welcome to study exploration. आइए जानते हैं इस वीडियो में इंग्लिश के ऐसे छोटे छोटे वर्ड meaning जिनको हम डेली लाइफ में यूज करते हैं। तो आइए देखते हैं। पहला, सलाह देना, एडवाइज। एडवाइज, जब भी हम किसी को सलाह देते हैं या हमको कोई सलाह देता है तो वहाँ पर एडवाइज वर्ड का यूज होता है। दोषी ठहराना, एक्यूज। एक्यूज, किसी को दोष लगाते हैं या किसी को दोषी कहते हैं तो वहाँ पर एक्यूज का प्रयोग होता है। गाली देना, एब्यूज। एब्यूज, अगर कोई गाली दे रहा है तो वो वर्ड एब्यूज बोलेंगे उसको। आज्ञा देना, अलाउ। अलाउ, आज्ञा देना या अनुमति के लिए अलाउ वर्ड का यूज होता है। उत्तर देना, आंसर। आंसर। दिखाई देना, एपियर। एपियर। नियुक्त करना, अपॉइंट। अपॉइंट, किसी को नियुक्त करना या भर्ती करना, उसके लिए अपॉइंट का प्रयोग किया जाता है। उठना, एराइज। एराइज, सुबह सुबह जब उठते हैं ना तो उसके लिए एराइज का प्रयोग होता है, एराइज वर्ड का। पूछना, आस्क। आस्क, किसी से हम कुछ भी पूछते हैं तो वहां पर आस्क वर्ड यूज होता है। जन्म देना, बियर। बियर, ठीक है। होना, बिकम। बिकम। प्रारंभ करना, बिगिन। बिगिन। झुकना, बेंड। बेंड। शर्त लगाना, बैट। बैट, शर्त लगाते हैं ना, कई बार हम शर्त लगाते हैं तो उसके लिए बैट का यूज होगा, बैट वर्ड का, BET, bat. नीलामी में बोली बोलना, बिड। बिड, बोली बोलने के लिए बिड का प्रयोग होता है। बांधना, बाइंड। बाइंड। काटना, बाइट। बाइट। हवा चलना, बिलो। बिलो, हवा चलने के लिए बिलो वर्ड का यूज होता है। डींग मारना, बोस्ट। बोस्ट, ठीक है, जो डींगे मारता है और अपनी फेंकता रहता है, लंबी लंबी बातें करता रहता है, तो उसके लिए बोलते हैं डींगे मारना, यानी कि बोस्ट। उधार लेना, बोरो। बोरो, उधार लेते हैं ना कोई भी चीज, पैसा या कुछ भी, तो वहां पर बोरो वर्ड का यूज होता है। तोड़ना, ब्रेक। ब्रेक, किसी चीज को तोड़ना, ठीक है, तो ब्रेक का प्रयोग होगा। हाँ, लाना, ब्रिंग, ब्रिंग, किसी भी वस्तु को लाना, उठाकर लाना, ले आना, तो वहां पर ब्रिंग वर्ड का यूज होगा। बनाना, बिल्ड, बिल्ड, बनाना जैसे कि इमारत बनाना या कोई बिजनेस खड़ा करना, कुछ भी चीज बनाना, वहां पर बिल्ड वर्ड का यूज होगा। जलना, बर्न, बर्न, ठीक है। फटना, वर्स्ट, वर्स्ट, BURST, burst. खरीदना, बाय, बाय, ये तो बहुत ज़्यादा यूज होता है वर्ड खरीदना, बाय आपको पता भी होगा, BU bye. पुकारना, कॉल, कॉल, किसी को पुकारना या बुलाना, ठीक है, जब भी हम किसी को बुलाते हैं तो कॉल। पकड़ना, कैप्चर, कैप्चर, ये पकड़ना वो वाला पकड़ना नहीं है किसी को दौड़कर पकड़ रहे हैं वो वाला नहीं है, जैसे कि मोबाइल में फोटो कैप्चर कर लिया, फोटो खींचना, तो उसके लिए ये कैप्चर वर्ड का यूज हुआ है। देखभाल करना, केयर, केयर कहते हैं ना, देखभाल करते रहो, केयर करते रहो इसकी, ठीक है। ले जाना, कैरी, कैरी। फेंकना, कास्ट, कास्ट, एक फेंकना थ्रो भी होता है और ये एक फेंकना कास्ट भी है, ठीक है। पकड़ना, कैच, कैच, ये वाला वर्ड है पकड़ना, पकड़ने के लिए, किसी चीज को पकड़ने के लिए कैच का यूज हुआ है। बदलना, चेंज, चेंज, किसी चीज को बदल देना, है ना, कोई भी वस्तु है उसे चेंज करना, बदलना, वहीं पर चेंज बोलेंगे। छांटना, चूज, चूज, बहुत सारी वस्तुओं में से एक चीज को सेलेक्ट करना, छांटना, उसी के लिए चूज वर्ड का यूज हुआ है। साफ करना, क्लीन, क्लीन, किसी चीज को साफ करना है ना, साफ सुथरा करना, तो उसके लिए क्लीन का यूज होता है, क्लीन वर्ड का। चढ़ना, क्लाइम, क्लाइम, जब हम ऊपर की ओर चढ़ते हैं, चढ़ाई करते हैं, मतलब किसी भी चीज़ पर, जैसे मान लो ऊपर चढ़ रहे हैं, सीढ़ियों पर चढ़ रहे हैं या पहाड़ी पर चढ़ रहे हैं, तो वहाँ क्लाइम वर्ड का यूज होगा। इकट्ठा करना, कलेक्ट, कलेक्ट, चीज़ों को एकत्रित करना, इकट्ठा करना, उसके लिए कलेक्ट वर्ड का यूज हुआ है, ठीक है। तुलना करना, कंपेयर, कंपेयर, किसी से तुलना करना, अपनी तुलना किसी और से करना, तो उसके लिए कंपेयर वर्ड का यूज हुआ होता है, ठीक है। शिकायत करना, कंप्लेन, कंप्लेन, किसी की शिकायत करना, कंप्लेन वर्ड का यूज होता है वहां पर। पूरा करना, कंप्लीट, कंप्लीट, किसी काम को पूरा कर देते हैं तो काम कंप्लीट हो जाता है वहां पर, मतलब काम पूरा हो जाता है वहां पर कंप्लीट वर्ड का यूज होता है। छिपाना, कंसील, कंसील। संदेह में पड़ना, कंफ्यूज, कंफ्यूज। जब भी हमें कंफ्यूजन होती है किसी काम को लेकर, किसी चीज़ों को लेकर, तो वहाँ पर कंफ्यूज बोलते हैं ना, मुझे बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो रही है, बहुत ज़्यादा मैं कंफ्यूज हूँ, डिसीजन नहीं ले पा रहा हूँ, तो उसे बोलते हैं संदेह में पड़ना, यानी कि कंफ्यूज। जीतना, कॉन्कर, कॉन्कर। कीमत होना, कॉस्ट, कॉस्ट। किसी चीज़ की कीमत होना, उसका जो मूल्य है उसी को बोलते हैं कॉस्ट, ठीक है। गिनना, काउंट, काउंट। चीज़ों को गिनना, किसी भी चीज़ की गिनती करना, उसके लिए काउंट वर्ड का यूज होगा। रेंगना, क्रीप, क्रीप। चिल्लाना, क्राई, क्राई। कोई चिल्लाता है तो उसके लिए क्राई वर्ड का यूज होगा। साहस करना, डेयर, डेयर, ठीक है, साहस करने के लिए डेयर का यूज होता है। बर्ताव करना, डील, डील, ठीक है, कोई भी कैसा बर्ताव करता है तो उसके लिए डील का यूज होता है, डील। सजाना, डेकोरेट, डेकोरेट। सजाने के लिए डेकोरेट का, किसी भी चीज को सजा रहे हैं या सजावट है, जैसे शादी फंक्शन में सजावट होती है ना, वहाँ पर डेकोरेशन बहुत ज़्यादा होती है, तो वहाँ पर डेकोरेट वर्ड का यूज होगा सजावट के लिए। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, आपको कुछ सीखने के लिए मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें।